तो यार मैंने कल एक नया anime को देखा Actually हुआ गया न मैं Netflix में ऐसे घूम रहा था कोई नया सीरीज देखने के लिए और मुझे जो अचानक से ये anime recommend किया गया Lookism और ये जो है Netflix में नया ही आया है Plus इस वीडियो को बनाने का main motive यही है ऐसे तो मैं दूसरे anime वगरा दूसरे series वगरा देखता रहता हो कभी कभार लेकिन मैं उन पर वीडियो नहीं बना तो लेकिन इस पर मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ये तुमको Netflix में Hindi dub में देखने को मिल रहा Plus ये anime कोई Japanese anime नहीं है ये Korean anime है और ये एक Korean Manua का adaptation है जिसका सेम नाम है जो इस anime का नाम है लुकिजम अब देखो जो लोग मानवा पढ़ते हैं उनको जो है इनके बार में पता होगा और ये बहुत ही famous Manua series है जिस तरह से God of High School था Solo Leveling Tower of God उसी तरह से लुकिजम भी जो है बहुत famous franchise है अब जो है इसके साड़े 400 के आसपास chapters हैं वैसे Manua में तो episode बोला जाता है लेकिन chapter ही बोलेंगे काई कि ज़्यादा comfortable feel होता है because anime में episode बोला जाता है खेर मैंने इसका Manua बिल्कुल ये नहीं read किया है लेकिन मैंने इस anime को देखा और इसको लेकर कि आज मैं विचार रखूँगा कि क्या तुम्हें इस anime को देखना चाहिए अब देखो जादतर तो अगर तुम सब जो Hindi dub anime खोजते रहते हो तो तुम जो है इसको जरूर देख सकते हो प्लस मुझे कैसा लगा पहले बात करते है plot की plot जो है जो हो सकता है तुम सबको कुछ नया दिखाई दे लेकिन मुझे plot नया नहीं दिखाई दिया अगर तुम्हें नहीं पता तो मैं बता दू कि मुझे के ड्रामास भी देखना पसंद रहता है हाँ सबके अपने अपने सौक होता है और मेरे बहुत सारे सौक है कि मैं एक सीरीज पर नई टिक पाता हूँ किसी एक specific country का मुझे अलग-अलग country के series movies देखना पसंद है और यह वो रीजन है कि मुझे Korean dramas भी आखिरकार attract करी दिये और मैंने देखना चलू कर दिया जिसके बाद जो है मैंने दो-तीन Korean dramas देखे थे जैसे कि एक Oh My Venus उसमें भी वही इसी टाइप का है लेकिन इससे थोड़ा सा अलग तुमको देखने को भी लेगा उसके अलबाब मैंने Korean movie देखा था जिसमें थोड़ा सेम टाइप का कॉंसेप्ट लगे गा इसमें लेकिन वहां और यहां में थोड़ा सा चेंज है बट फिर भी वही मोटा वाले बंदे को जो ट्रोल किया जाता है एक्चुली मैं इस सीरीज का जो मेन कारेक्टर है ना अब देखने में भी पूल के जितने भी बच्चे होते हैं बदमास बच्चे वो लोग उसको बहुत ही ज्यादा पीटते रहते हैं गदे की तरह मैनत करवाते रहते हैं और सच में यह देखकर के एक टाइम के लिए बुरा लगा था लेकिन कोई नया नहीं दिखा मेरेको अब हो सकता है तुम धकता नियार और किसी मोटे को तो मोटा बोल दो तो वो ज़्यादा बुरा नभी मानता है घ्यांतलों किया हमारे इंडिया में वेसे ज्यादा दिल पे लेकिन हां ये अगर वो prim Präsident से उसको मतलब हट से जादा पीट दोगे हट से जादा उसको बुली करोगे वह थोड़ा जादा हो यह मैंने जब इसको देखा दा क्या सच में ऐसा होता है तो भाई वह कंट्री अच्छा नहीं है मेरे को पसंद नहीं है लेकिन आई होब कि लोग ने वेबटून में कुछ ज दरूँगा यहां पर नए लोग होंगे और मुझे पहले स्कूल की तरह मुझे नहीं पीटा जाएगा जिसके बाद उसको यह हो जाता है कुछ सेकंड़ों में जैसी वह पहुंचता है कुछ समय बाद ही उसको फिर से कूटा जाता है और उसे पता चल जाता है कि यह वाला पहले वाले से भी ज्यादा बतर है एंड वो मार खाने के बाद वो तो भाई बहुती ज्यादा बुरा हाल था उसका लेकिन फिर जब वो रात को सोके उठता है वो एक चीज देखता है कि जो उसका बाडी है वो चेंज हो गया एक्चुली में उसके दो बाडी सो गया है एक नॉर्मल वाला बॉड़ी जो हमें बार-बार दिखाया जाएगा यार वो मोटा वाला जो सुरू से है जिसमें उसको भाई पंचिंग बैक की तरह पीटा जाता है लेकिन दूसरा बॉड़ी जो है उसमें वो भाई हैंडसम मुंडा है एकदम भाई चिकना लॉंडा वैसे हो सकता है तुम सब को चिकना नहीं नजरा है लेकिन इस सीरीज की जितने भी लड़किया है वो सब तो इस पर मरती है कुछ भी बोलो पर हां ये फिर क्या करता है ये जब हो जाता है ना उसका उल द्राइंद वाले में ट्रांसफर हो जाता है लेकिन जब मोटा वाला सोता है तो ये वाला ऐता है एक आतम के लिए बात जैसा होता है ऀ ce टाइप से है और यह कैसे करके धिरे-धिरे चेंजेस लाता है इसके उपर स्टोरी बताया गया है अब देखो तुम्हें साथ प्लॉट न्यू लग सकता है मुझे न्यू नहीं लगा क्योंकि मैंने पहले ही बोला मैंने इस टाइप के देख रखें थोड़े बहुत बट मेरे को यह सीरीज वन टाइम वाच लगा पर ऐसा नहीं है कि यह बहुत ज़्यादा पकाऊ है बाई बोर होने नहीं देगा और हां तुमको देखने में भी मज़ा आएगा प्लस इस सीरीज के एक खास प्लस पॉइंट क्या है पता है इस एनिमे को जब तुम देखोगा ना इसक जितने भी फॉर्णर्स के देखें ना इंडिया बोलेंगे तो वही ताजमहल तक की सीमित रह जाते हैं इंडिया बहुत बड़ा कंट्री है यहां पर बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ा है लोग जानती ही नहीं कभी ताजमहल के अलावा भी कुछ और चीज़ों के बारे में दूसरे जगह दिखाए गया बट जो कुछ भी हो इस सीरीज में बस ओपनिंग में ताजमहल को दिखाया गया है जिस पर वही जैसे कि मैंने पहले बोला यार इतना बड़ा जगह है हमारा कंट्री का क्या बस यहीं इमेज रह गया कि बस सिंबल ऑफ लब सात्वा जुआ मे से एक ताजमहल आता है उसी को दिखाते रहेंगे और भी बहुत सारी चीजे है यार तो उनको भी दिखाओ तो ज्यादा अच्छा लगेगा पर ऐसा यार क्यूं होता पता है हमारा कंट्री ऐसा है ना यहां के लोग प्रमोटी नहीं करते वैसे दूसरे कंट्री इसमें जा सीटी नहीं नजर आया बट उसको इतने अच्छे से कोरियं से यार दिखाते है ना तुमको एक टाइम लिए यहां पर जाना चाहिए वहीं जापान में चल जाओ तो टोक्यों को उतने मस्त तरीके से दिखाएंगे हमारे इंडिया में इंडिया में कोई मूवी वगरा यह स समझ नहीं आता पता ही रहता कि साला कहां पर सूट हुआ है तो ऐसा होता है इस वजह से सायद यह चीजे जो है गलत लगती है हमें और मुझे सच में यह चीज अच्छा लगा लेकिन यार ताजमहल के अलावा भी कुछ और दिखाओ क्योंकि मैं देख देखे पक चुका यह जो है आठ एपिसोड में निप्टाया गया है इस एनमे को देखो कम्प्लीट नहीं हुआ है इसका सेकंड सीजन भी आएगा लेकिन इन लोगों ने जो है फास्ट पेसिंग किया क्योंकि मैंने वेब्टून बस खोल के देखा था और इन लोगोंने सायद पचास चेप् एक्टर मुझे अच्छा लगा वो है वासको भाई ये बंदा यार सच में दिल जीत लिया क्योंकि इसने ऐसी काम कर रखें जहां पर दूसरे लॉंडे यार कमज़़ों को परिसान करते हैं उनको बुली करते हैं ये बंदा भाई अपना एक ग्रूप बना के रखा है जहां पर ये उनको प्रोटेक्ट करता है प्लस हमारा जो एमसी है मेन हीरो है भाई मुझे एक टाइम के लिए इरिटेट कर दिया था ये बंदा बिकोज जब भी ये बंदा इसकूल जाएगा भाई वो फिक्स है लड़िखियां चिलाएंगे ओमाइगाड ये किता हैंडसम है और कुछ नहीं भाई सच में एक टाइम के लिए इरिटेट हो गया था मैं वैसे तुम सब भी जब देखें पका देगा यार अब कुछ नया दिखा दो बहुत देख लिया ये चीज सुन सुनके वैसे खैर तुम्हें इस सीरीज की जो मेन फीमेल कारेक्टर है वो भी तुमको अच्छी लगेगी जब वो इंटर्ड्यूस होगी वसे ये जलक दिखाने के लिए आती है जैसे वन पीस में सैंक्स आता है बस आता है चला जाता है और कुछ ना कुछ महाल बना के चल जाता हो इसे जो मेन फीमेल कारेक्टर है हमारी सीरीज की इस सीजन तो यही सब की है त हां तुम्हें देखने में मजा आएगा मुझे यह सीरीज वन टाइम वाच लगा लेकिन तुम्हें हो सकता है ज्यादा मजा आए और हो सकता है तुम देखते हुए बोर ना भी हो लेकिन यह सीरीज जो है मैं रेटिंग देखे मजाक नहीं बनाँगों भी को दिये इस वाला तो मुझे और ज्यादा कबार लगता है लेकिन फिर मैंने सुचा कि इंगलिस में देखने के बजाए हिंदी में देख लेता हूं जब हिंदी दिया है तो तुम सब भी जो नेट्फलिक्स है तो जा करके हिंदी में देख सकते हो और सपोट दिखाओ इस एनमे को जसे इसका second season में जल्दी आ सके और ज्यादा कुछ नहीं बात करने के लिए तुम सब भी जैनमे को देखने के बाद comment box में बता सकते हो कैसा लगा एक बार try ज़रूर करना तो यार वीडियो पसंद आया नहीं आया comment box में बताना प्लस इस चैनल को बस तुम एक لुकिजम फै हो तभी इस चैनल को सब्सक्राइब करना because इस चैनल पर वन पीस के वीडियोस आते हैं और ऐसे बीच-बीच में कभी कबार अगर दूसरा आयन में या मांगा देखता हूं तो मैं बना दूंगा वीडियो और हां मिलेंगे नेक्ट वीडियो में फिलाल के लिए बाई